Hello friends, welcome my YouTube channel. तो आज मैं आपको बताऊंगा कि किसमें ज़्यादा protein होता है। तो हमारी बॉडी ग्रो करने के लिए हमें अपने वजन से ज़्यादा protein चाहिए होता है। समझ लो आपका वेट है 60 kg, तो आपको 120 ग्राम protein की ज़रूरत पड़ेगी, तभी जाकर आपकी बॉडी ग्रो हो पाएगी। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि हमें कम खर्चे में सबसे ज़्यादा protein किस चीज़ में मिलेगा। सबसे ज़्यादा protein हमें सोयाबीन बड़ी में मिलता है, जो बहुत ही कम खर्चे में आपको मिल जाता है। तो 100 ग्राम सोयाबीन बड़ी में आपको मिलता है 52 ग्राम protein और उसमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है आपको 33 ग्राम। और दोस्तों 100 ग्राम सोयाबीन बड़ी में आपको फैट बहुत ही लो मिलता है। इसमें फैट मिलता है आपको 0.5 ग्राम, बहुत ही कम। दोस्तों अगर आप जिम जाते हो, वर्कआउट करते हो, तो आपको इस मील को ज़रूर से ऐड करना होगा अपने डाइट में। अगर आप वेजिटेबल हो तो ये डाइट आपके लिए बेस्ट रहेगा, तो इस डाइट को ज़रूर से फॉलो करना, आपको आपकी बॉडी में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा।
दोस्तों ये है 100 ग्राम सोयाबीन बड़ी, तो मैं इसे 50-60 ग्राम ही भिगो के रखूँगा, क्योंकि दोस्तों अगर हम ज़्यादा खाए तो हमारी तबीयत भी बिगड़ सकती है। तो अगर आप बिगिनर हो, अगर आप पहली बार खा रहे हो तो आप इसे 30-40 ग्राम ही खाना, इससे ज़्यादा मत खाना, क्योंकि ये आपके तबीयत ख़राब कर सकता है। तो मैं इसे 50-60 ग्राम ही भिगोऊंगा।
40 ग्राम में भी आपको 15-20 ग्राम protein मिल जाएगा।
और दोस्तों मैं इसे कैसे खाता हूँ, ये भीग जाने के बाद मैं आपको बताऊंगा।
इसको भीगने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है दोस्तों, ये बस 15-20 मिनट में ही अच्छे से भीग जाते हैं।
सो दोस्तों फाइनली ये अच्छी तरीके से फूल गए हैं। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। दोस्तों ये है 50-60 ग्राम सोयाबीन और मैं इसे एक रोटी के साथ खाऊंगा। और दोस्तों इससे मुझे लगभग 25-30 ग्राम protein मिल जाएगा। अगर इसे आप ऐसे नहीं खा सकते हो तो इसकी आप कोई भी रेसिपी बनाकर खा सकते हो, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी।